नमस्कार, आप देख रहे हैं आवाज़ द वॉइस और मैं हूं आपके साथ ओनिका माहेश्वरी। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि रमज़ान चल रहा है और जल्द ही ईद आने वाली है। ऐसे में हम सभी ये चाहते हैं कि अल्लाह हमें देखे और अपनी निगाहें हम पर रखे और हमारा पालनहार बना रहे, जिसके लिए हमें ये बहुत ज़रूरी है कि कुछ अच्छी आदतें हम अपना लें। उनमें से कुछ पांच चीज़ें ऐसी हैं जो कुरान में लिखी गई हैं और जिन्हें आपको अपनी लाइफ में ज़रूर अपनाना चाहिए, जिससे आप एक अच्छे इंसान बन पाएंगे। इसमें से पहली बात है कि आपको गुस्सा नहीं करना चाहिए, क्योंकि गुस्सा करना शैतान का काम होता है और आपको हमेशा सभी को माफ़ करना चाहिए, सभी से अपनापन रखना चाहिए। पवित्र कुरान में लिखा है कि जो लोग गुस्से को पी जाते हैं और दूसरों की गलतियों को माफ़ कर देते हैं, अल्लाह ऐसी नेकी करने वालों को प्यार करते हैं। अगर आपको ज़िंदगी में सुकून चाहिए तो हर उस इंसान को माफ़ कर दें जिसने कभी आपको कोई भी नुकसान पहुंचाया हो। जो लोग दूसरों को माफ़ नहीं करते उनके अंदर नेगेटिविटी, टेंशन और बेचैनी भर जाती है। दूसरी अहम बात यह है कि हमेशा लोगों के साथ इंसाफ के साथ पेश आएँ, यानी जस्टिस करें। पवित्र कुरान में लिखा है कि अल्लाह सबके लिए इंसाफ करते हैं। अगर कोई इंसान नेक, ईमानदार और इंसाफ पसंद हो तो उसके शबाब का अल्लाह कई गुना ज़्यादा फल देते हैं। तीसरी सबसे ज़रूरी बात यह है कि आपको झूठ नहीं बोलना चाहिए, हमेशा सच का साथ देना चाहिए। कुरान में लिखा है कि अल्लाह लोगों के दिलों के सारे राज जानते हैं। जब कोई झूठ बोलता है तो इसका पता भी अल्लाह को होता है। झूठे लोगों को क़यामत के दिन उन झूठ का हिसाब देना पड़ता है, इसलिए आपको हमेशा सच का साथ देना चाहिए और हमेशा सच बोलना चाहिए। चौथी सबसे अहम बात यह है कि आपको किसी की बैक बाइटिंग नहीं करनी चाहिए, यानी कि आपको किसी की पीठ पीछे उसकी बुराई नहीं करनी चाहिए। आज के वक्त में एक दूसरे की बुराई करने की बीमारी इतनी फैल चुकी है कि किसी के सामने से जाते ही लोग उसके बारे में बुरा बोलने लगते हैं। कुछ लोग इस अंदाज़ में ये गुनाह करते हैं जैसे उन्हें इसमें बुराई दिखती ही नहीं है। कुरान का पांचवा सबक ये है कि ज़मीन पर कभी भी अकड़ कर नहीं चलना चाहिए, हमेशा आराम से चलना चाहिए। ऐसे चलना चाहिए कि धरती को भी उसका एहसास ना हो। उम्मीद है आपको इस वीडियो से कुछ खास बातें पता चली होंगी और आप इन्हें अपने जीवन में ज़रूर फॉलो करेंगे। ऐसी ही कुछ खास बातें जानने के लिए देखते रहिए आवाज़ द वॉइस। नमस्कार।